नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में चमकी बुखार का कहर जारी है। अब तक 69 बच्चों की मौत हो चुकी है। हमारे साथ इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए bihar के स्वास्थ्य मंत्री Mangal Pandey हैं। Mangal Pandey जी, क्या कुछ इंतजाम आपकी तरफ से किया जा रहा है, क्योंकि बच्चों की लगातार मौत हो रही है हर दिन?
कल मैं skmch गया था, उसके पूर्व से लगातार सारी चीज़ों की मॉनिटरिंग हो रही है। अभी तक जो इंतजामात वहाँ किए गए हैं वो इस बीमारी के लिए जो एसओपी बना है, उसके जो प्रोटोकॉल्स हैं, उसके तहत जो दवाई सुविधाओं की व्यवस्था, चिकित्सकों की व्यवस्था, जो कुछ होनी चाहिए वो सारी पर्याप्त व्यवस्थाएं सरकार की ओर से की गई हैं। उसमें वहाँ पर एक प्रोफेसर, तीन एसोसिएट प्रोफेसर, चार असिस्टेंट प्रोफेसर, नौ सीनियर रेजिडेंट, पंद्रह जूनियर रेजिडेंट ये तैनात किए गए हैं। इसके अलावा आज patna एम्स के एक वरिष्ठ डॉक्टर पेडिट्रिशियंस को वहाँ भेजा गया है। उनके साथ छः ट्रेंड नर्सेज हैं, उनकी टोली गई है। एक नए एसोसिएट प्रोफेसर की नियुक्ति हुई है जो patna एम्स में काम करते थे, वो भी आज प्रस्थान किए हैं। अतिरिक्त छः एम्बुलेंस की वहाँ व्यवस्था की गई है, वहाँ पर बेडों की संख्या बढ़ाई गई है। तो हर प्रकार के इंतजामात किए गए हैं ताकि हम बेहतर से बेहतर चिकित्सा सुविधा और व्यवस्था दें।
कल केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री आ रहे हैं, patna आएंगे, फिर मुजफ्फरपुर जाएंगे, फिर patna में फिर मीटिंग करेंगे।
कल डॉक्टर हर्षवर्धन जी आ रहे हैं। दो दिन पूर्व मैं दिल्ली में उनसे मिला था और जो bihar की हमारी टीम गई थी और केंद्रीय टीम जो patna आके रांची मुजफ्फरपुर गई थी, उनके भी रिपोर्ट सारे चीज़ों के संदर्भ में हमने चर्चा किया था और उस वक्त भी डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने ये आश्वासन दिया था कि केंद्र की सरकार हर प्रकार से सहयोग, संभव सहायता राज्य सरकार को करेगी और केंद्रीय मंत्री जी को हर चीज़ों की जानकारी दी जा रही है और कल स्वास्थ्य मंत्री जी आ रहे हैं तो सारी चीज़ों की समीक्षा स्वयं करेंगे।
आरोप ये लगाया जा रहा है कि वक्त रहते स्वास्थ्य विभाग मतलब कि जो चमके बुखार से उस पर काम नहीं कर रही थी, इस वजह से ये आंकड़ा बढ़ता जा रहा है।
नहीं, मैंने कहा कि हर काम जो स्वास्थ्य विभाग को करना है वो पूरी तत्परता के साथ कर रहा है, पूरी सक्षमता के साथ कर रहा है और हम हर प्रकार से कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को बेहतर सुविधा उपलब्ध कराया जाए और वो किया जा रहा है। मैं स्वयं जब कल skmch घूम रहा था, मैंने परिजनों से पूछा, सभी परिजन संतुष्ट थे और जब मैं परिजनों से बात कर रहा था तो मीडिया के साथी भी साथ में थे, उनके सामने मैं बात कर और मीडिया के साथियों के सामने परिजनों ने एक भी परिजन नहीं मिले जिन्होंने कोई असुविधा के बारे में चर्चा की। सभी जो सरकार की चिकित्सकीय सुविधा दी जा रही है उससे संतुष्ट थे और हम लगातार बेहतर काम कर रहे हैं।
आ, ये थे स्वास्थ्य मंत्री Mangal Pandey, जिनका साफ तौर पर कहना है कि चमकी बुखार से निपटने के लिए लगातार बेहतर प्रयास किए जा रहे हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही।